हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरी छोटी सी बगिया में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज जो मैं ये वीडियो लेकर के आई हूँ, इसमें आज हम aloevera के बारे में बात करेंगे। उस प्लांट के क्या क्या यूजेस हैं, आप घर पे भी उनका क्या यूज़ कर सकते हैं, होम रेमेडीज़, और आप उस प्लांट को गार्डन में किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, किस तरीके से लगाना है, उसे मैं सब बताऊँगी, पूरी जानकारी दूँगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए, और अगर मेरे चैनल पर आप न्यू हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन और पर प्रेस कीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो की जितनी भी नोटिफिकेशन है वो आप तक डायरेक्टली पहुँच जाएगी। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो मैं आपको जानकारी देने वाली हूँ, एक बार आप खुद से कंफर्म कीजिएगा आयुर्वेदिक डॉक्टर से, उसके बाद ही आप उसे कंसल्ट कीजिएगा, यानी कि लीजिएगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि सिर्फ वीडियो में देख करके आप खुद से रेमेडीज बनाने लग जाए। मैं सिर्फ एक आइडिया बता रही हूँ कि aloevera प्लांट अगर आपके घर में है तो वो कितना फ़ायदेमंद है, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, aloevera जो है प्लांट, वो प्लांट एक मेडिसिनल प्लांट भी है और एक खूबसूरत प्लांट भी है, जिसे अगर आप ऐसे ही डेकोरेटिव यूजेस के तौर पर भी रखें तो भी ये आपके घर में हमेशा बना रहेगा और बहुत ही कम पानी में चलने वाला ये प्लांट है और सैंडी सॉइल इसे बहुत पसंद होती है। अगर आप इसे, आपके पास मिट्टी नहीं है, सिर्फ रेत रखी है, तो आप सिर्फ रेत ही भर लीजिए अपने पॉट में और इसे लगा दीजिए, इसीलिए चलता रहेगा, इसे कुछ नहीं चाहिए, कोई फर्टिलाइज़र इसे नहीं चाहिए, अपने समय से ये ग्रो होता है। बारिश में ज़्यादा पानी लग जाने की वजह से थोड़ा सा गलने लगता है, लेकिन धीरे धीरे जब वापस से विंटर आता है या सितंबर अक्टूबर आता है तो अच्छे से ग्रो होता है। जो एक्सट्रीम विंटर होता है उसमें भी ये ओस की वजह से थोड़ा सा पीला पड़ने लगता है। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको इसका सबसे पहला यूजेस बताने वाली हूँ। इसका सबसे पहला यूज़ है कि ये खांसी और ज़ुकाम में इसका जो जूस होता है वो काम में आता है। तो आप अपने डॉक्टर से ये ज़रूर सलाह लें कि इसका जूस आपको किस तरीके से लेना है। तो जूस बना करके भी आप इसका जो पल्प होता है ना, इस प्लांट का जो ऊपर का छिलका होता है उसे हटा दीजिए, इसकी सिर्फ पत्तियां ही यूज़ में आती है और पत्तियां कैसे छीलना है, उसमें से पल्प निकालना है, सिर्फ इसके अंदर का पल्प ही यूज़ में आता है। इसके ऊपर का जो पतला छिलका होता है वो आपको यूज़ में नहीं लेना है, वो हार्ड होता है। तो इसका जो पल्प है वही आपको निकाल करके जूस बना करके अगर आप इसे इसको पीते हैं तो उससे भी आपके सर्दी जुकाम में फ़ायदा होता है। इससे अगर आप इसके पल्प में हल्दी मिक्स कर दें और फिर उसे हल्का सा कुनकुना गर्म कर लें और गर्म करने के बाद उसे उस जगह रखें जहाँ पर सर दर्द हो रहा है, तो भी आपको आराम मिलेगा। वैसे ये पेट के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है, बहुत से लोग इसे अपने खाने में मिक्स करके खाते भी हैं, बट आप अपने डॉक्टर से ये सारी चीज़ें सलाह लेने के बाद ही कीजिएगा, मैं आपको बार-बार बता रही हूँ।
इसके नाम के बारे में जान लेते हैं। इसे घी कुआर घी ग्वार भी और ग्वार पाठा और संस्कृत में घृतकुमारी और कुमारी नाम से भी जाना जाता है। और पेट के लिए तो मैंने आपको बताया ही है कि इसका जो जेल होता है, इसका जो पेस्ट होता है, अंदर का पल्प होता है, वो पेट के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। आ, इसका यूज़ आजकल सबसे ज़्यादा स्किन के लिए हो रहा है। जैसे मुहासे वगैरह होते हैं तो इसका जो जेल होता है उसमें हल्दी मिक्स करके उसे आप अपने फेस पे जहाँ पर मुहासे हैं वहाँ पर लगाएँगे तो भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। स्किन के लिए यानी कि आप इसका जेल बना करके और किसी भी बॉटल में भर के रख दीजिए और इसके जेल को आप स्किन पे डेली मालिश करेंगे या हाथों पे तो स्किन पे कहीं पर भी आप इसकी मालिश कर सकते हैं तो उससे भी आपकी स्किन सॉफ्ट होती है और कोई भी स्किन इन्फेक्शन भी नहीं होता है। अगर आपको कोई रैशेज़ है, स्किन इन्फेक्शन है तो ये जेल बहुत फ़ायदेमंद होता है। लेकिन ये सारी चीज़ें आप डॉक्टर की सलाह से ही लें, मैं आपको बार बार बता रही हूँ। वैसे ये कैसे उगाया जाता है तो ये गार्डनिंग नॉलेज है, ये मैं आपको दे सकती हूँ कि इसको कैसे उगाया जाता है। तो फ्रेंड्स, इसको उगाना बहुत ईजी है। इसकी सिर्फ एक छोटा सा प्लांट ला करके, पूरा प्लांट ही लाना पड़ेगा, आप छोटा ही लेकर के आइए। काफ़ी ये बहुत अच्छे से फैल जाता है। और अभी मैंने आपको कटिंग लगा करके दिखाई है। तो इसका जो जेल होता है उसमें अगर आप किसी भी कटी हुई कटिंग को डिप करके जेल में और लगा देंगे तो हंड्रेड परसेंट वो कटिंग चलती है। तो ये तो मैंने आपको बताया कि गार्डनिंग में किस तरीके से इसका यूज़ होता है। तो कटिंग जब लगाई जाती है तो मैं अधिकतर aloevera का ही यूज़ करती हूँ, इसके पल्प का ही यूज़ करती हूँ। और ये देखिए जहाँ जगह जगह से मैंने इसको काटा हुआ है तो ये मैं कटिंग करती हूँ प्लांट की और उसे जब लगाती हूँ तो इसीलिए यहाँ से मैं इसे कट करके ले जाती हूँ और वहाँ पर कटिंग लगा देती हूँ। उगाना बहुत आसान है, कोई फर्टिलाइज़र नहीं चाहिए, मैं स्टार्टिंग में सब कुछ बता चुकी हूँ। तो फ्रेंड्स, ये प्लांट त्वचा की सुरक्षा करता है, एंटीबैक्टीरियल है, एंटीसेप्टिक है, एंटी इन्फ्लेमेटरी है, एंटीवायरल है और घाव भरने वाले गुणों के लिए ये जाना जाता है। यानी कि ये प्लांट ओवरऑल अगर आपके घर में नहीं है तो ले आइए, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, ये नुकसान नहीं करता है। लेकिन हाँ, जब भी आप इसके, इसका सेवन करें या इसको स्किन पे लगाएं तो एक बार डॉक्टर से कंसल्ट कर लें। आयुर्वेदिक डॉक्टर आपको बड़ी आसानी से इसके बारे में बहुत सारी जानकारी दे देगा। छोटी मोटी जानकारियाँ भी बहुत सारी बुक्स में अवेलेबल होती हैं, आप उनमें से पढ़कर भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, I hope आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इससे रिलेटेड अगर आपको मुझसे और भी कोई जानकारी जानना है, पूछना है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको ज़रूर आंसर करूंगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल पर नहीं हुआ तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन और पर प्रेस कीजिएगा ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुंचती रहे। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्णा।